आपने नॉर्मल जापानीज कैंडलस्टिक तो जरूर सुना होगा, बट आज हम डिस्कस करेंगे heikin ashi candles जो बिल्कुल सिंपल तरीके से बनती है और इसके साथ कंपैरिजन करेंगे नॉर्मल कैंडलस्टिक और इसकी स्ट्रेटेजी को भी समझेंगे, इसे किस तरीके से सही तरीके से यूज करना चाहिए इंट्राडे में, चाहे आप स्विंग ट्रेडिंग करो। आप अगर ध्यान से देखो यहाँ पे जो जो कैंडल्स बन रही है वो किस टाइप की कैंडल्स बन रही है। बैंक निफ्टी का फाइव मिनट का चार्ट है और बैंक निफ्टी के फाइव मिनट के चार्ट पे जब मार्केट क्लोज हुआ, आप ध्यान से देखो कितना बड़ा एक इनगल्फ काइंड ऑफ पैटर्न बन गया। प्रॉपर इनगल्फ भी नहीं हुआ, ठीक है, बट बड़ी कैंडल बनी हुई है। और अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो, यहाँ भी रेड है, यहाँ भी रेड है, दो कैंडल रेड बनी हुई है, बट heikin ashi candles में सिंपल ग्रीन ही कैंडल चल रही है। ये तो ये इतनी सिंपल होती है, देखने में ट्रेड करना आसान हो जाता है। जापानीज कैंडल में देखो तो रेड ग्रीन, ग्रीन के बीच में भी रेड बन रहा है, बट यहाँ पे नहीं बन रहा ग्रीन के बीच में कहीं रेड, बट एक रेड बस हल्का सा यहाँ आया है प्रॉफिट बुकिंग का, बट यहाँ तीन रेड है। तो ये कंपैरिजन है आपस में। अगर देखो यहाँ पे आप पैटर्न्स देखते हैं, hammer pattern, engulfing pattern, spinning top, reversal, but यहाँ पे कोई पैटर्न देखने की आपको जरूरत नहीं है, ये सिंपल है। ग्रीन बन रही है तो मार्केट का ट्रेंड थोड़ा सा बुलिश हुआ है, चेंज हुआ है। रेड बन रही है तो हो सकता है थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आई हो या फिर मार्केट में एक सेलिंग का ट्रेंड कन्वर्ट हो रहा हो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आयुष अग्रवाल और आप देख रहे हैं smart trading academy. अगर आप इस चैनल पे अभी तक न्यू हैं तो इस चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलती रहे। अब देखो ध्यान से, यहाँ पे मैंने क्या पैटर्न बना रखा है इस जगह एग्जैक्ट इस जगह आप ध्यान से देखें, मार्केट में एक डाउन ट्रेंड स्टार्ट हुआ, मार्केट गिरा ऊपर से, यहाँ से गिरा, इस पर्टिकुलर लेवल से लगातार गिरा, गिरता रहा। गिरने के बाद एक इसने इस टाइप की कैंडल बनाई जिसमें ऊपर की तरफ भी विक है और नीचे की तरफ भी विक है। जिन लोगों को कैंडल्स नहीं पता, जो नॉर्मल कैंडल्स होती है, तो नॉर्मल कैंडल बता दे रहा हूँ नॉर्मल कैसे बनती है। नॉर्मल इस तरीके से बनती है, नॉर्मल जो कैंडल्स होती है। मार्केट मान लो सौ रुपये पे ओपन हुआ, स्टॉक कोई नीचे आया अट्ठानवे रुपये पे ट्रेड करने, लो लगाया, ये लो हो गया आपका, यहाँ पे ओपनिंग हो गई, फिर ऊपर गया हाई बनाने, एक सौ पाँच रुपये का सपोज हाई बना दिया और फिर नीचे आके क्लोज हो गया इस एक सौ तीन रुपये के आसपास। तो अट्ठानवे का लो, ओपनिंग सौ, एक सौ पाँच का हाई, एक सौ तीन का लो, ये नॉर्मल जापानीज कैंडलस्टिक। बट यहाँ बात कर रहे हैं हम heikin ashi candles की, जो मैंने चार्ट्स पे अभी अभी आपके सामने बना रखी है, ठीक है। तो मैं इसे रब कर देता हूँ एक बार। तो मार्केट गिरा, गिरने के बाद देखना है आपको, heikin ashi candles हमेशा ग्रीन भी बनती है, रेड भी बनती है, बट आपको गिरने के बाद देखना है। मार्केट गिरा, गिरने के बाद ग्रीन बनी, फर्स्ट कैंडल, सेकंड कैंडल, दो ग्रीन कैंडल बन जाएं जिसमें लोअर विक ना हो। विक ये वाली विक होती है, ये अपर विक है, बट इसमें नीचे विक हो तो बहुत छोटी सी हो। कितनी छोटी सी विक हो मैं बना के दिखा दे रहा हूँ, इतनी छोटी सी हो, इतनी छोटी सी, ऐसा ना हो कि इतनी बड़ी बन जाए विक, खूब बड़ी नीचे तक बन जाए, हो तो बहुत छोटा, ना हो तो बहुत बढ़िया है। तो ऐसी दो ग्रीन कैंडल बन जाए जिसमें लोअर विक ना हो, केवल अपर विक हो, तो आप थर्ड कैंडल के आसपास बाई की पोजीशन ओपनिंग पे बना सकते हो, जहाँ क्योंकि ये ओपन ही ऊपर से होती है या कई बार नीचे से होती है। ये है आपकी एवरेज हुई हुई कैंडल्स, एवरेज हुई हुई कैंडल्स होती हैं ये, ठीक है। इनका फॉर्मूला अगर आप ध्यान से देखें, फॉर्मूला इनका ये है, जो क्लोजिंग हुई है इनकी ओपन हाई लो क्लोज, इसका एवरेज निकाल लिया इसका इन्होंने, average price of current bar, जो करंट बार का ओपन हाई लो क्लोज है उसका एवरेजिंग निकाल के इन्होंने क्लोजिंग निकाल ली, ओपनिंग निकाल ली है, open of previous bar plus close of previous bar divided by two, और उसको भी डिवाइड कर दिया ओपन और क्लोज को प्रीवियस बार के दो से डिवाइड कर दिया, तो ओपनिंग आ गई नेक्स्ट कैंडल की। और यहाँ पे देखो हाई बना हुआ है अगर, तो मैक्सिमम लिया इन्होंने हाई ओपन लो क्लोज का, लो है तो मिनिमम लिया ओपन हाई लो क्लोज का। फॉर्मूले में आपको जाने की जरूरत नहीं है, आपको देखना है सिंपल बन कैसी रही है। लोअर विक ना हो तो आप बाई की पोजीशन बना के चल सकते हैं, इसके साथ अपना प्राइस एक्शन यूज करें, जो भी कुछ आपको आता है। तो यहाँ पे आप पोजीशन बनाए, बट देखें एक डाउन ट्रेंड के बाद बनी हो, मार्केट गिरा उसके बाद बनी ऊपर से, उसके बाद ये रेड कलर की कैंडल बन गई यहाँ पे। इसके बाद ये जो कैंडल्स बनी है रेड कलर की, यहाँ पे आप ध्यान से देखो इसमें अपर विक भी है लोअर विक भी है, और बहुत बड़ी बड़ी विक बन रही है। मान लो सपोज इस जगह, तो it's a sign of profit booking. तो आप अपना जिन्होंने यहाँ बाय किया वो प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। यहाँ बुल्स बियर की फाइटिंग हो रही है, डब्ल्यू डब्ल्यू ई चल रही है, फाइटिंग चल रही है। तो इस जगह आप अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ करके चलें जब बहुत बड़ी बड़ी विक बन जाए heikin ashi candles में। उसके बाद दोबारा रेड कैंडल बनी, बट इसमें अपर विक बहुत बड़ी नहीं होनी चाहिए, लोअर विक हो, लोअर विक बनी हुई है रेड कैंडल में, अपर विक हो तो बहुत छोटी सी हो, तो हम सेल के लिए सोच सकते हैं इस सेकंड कैंडल की क्लोजिंग। तो लोअर विक हो, रेड हो, दोनों दोनों रेड ही बननी चाहिए, अदरवाइज ये रेड नहीं बन रही तो नेक्स्ट फिर आपको वेट करना है। या सपोज मान लो इसकी विक बड़ी बन गई, इसकी विक बड़ी बन गई, तो यहाँ सेल नहीं करना, फिर इसको देखना है इसकी विक छोटी हो, अपर विक, यहाँ का इस पोजीशन अपनी सेल की बना सकते। चार्ट में देखो बैंक निफ्टी का फाइव मिनट का चार्ट है, ग्रीन बन रही है तो ग्रीन ही बनती चली जा रही है, ये रेड बनी गिरा, बट ये थोड़ा सा मार्केट साइडवेज था, इस जगह थोड़ा मार्केट एक रेंज में चल रहा था, बट जब इस रेंज से निकला तो बहुत अच्छा चला। तो हम क्या कर सकते थे, ये फर्स्ट कैंडल बन गई, इसमें लोअर विक बहुत छोटी है इस ग्रीन कैंडल में, इसमें लोअर विक है ही नहीं, तो थर्ड कैंडल की ओपनिंग पे ही हम यहाँ बाई की पोजीशन बना सकते थे। बट कैसे बनाएंगे आपको पता ही, रेंज में चल रहा है तो बेटर है ब्रेकआउट के आसपास बनाए।
ये तो एक अलग सिनेरियो हो गया। अब यहाँ देखो, यहाँ पे तो रेड ग्रीन रेड ग्रीन बन रही है, यहाँ रेड बन गई बट यहाँ ग्रीन है अभी भी। तो अब यहाँ पे देखो बड़ी बड़ी विक बन गई है, ध्यान से इस कैंडल पे लोअर विक कितनी बड़ी है, तो it's a sign of upper wick भी बड़ी है, it's a sign of profit booking. यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग चल रही है। प्रॉफिट बुकिंग का मतलब है जिन्होंने अपनी सेल की पोजीशन बनाई थी, वो सॉरी बाई की पोजीशन बनाई थी, अब यहाँ प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। एक बार निफ्टी के चार्ट पे चलते हैं, निफ्टी के चार्ट पे भी ऐसी कुछ हो रहा है। ये देखो आज मार्केट थोड़ा साइडवेज रहा क्योंकि कल को एक्सपायरी है, फिर उसके ऊपर बाद ऊपर चला गया। अगर इसी को मैं डेली चार्ट्स पे लगा के देखूं, डेली भी क्या हो रहा है, डेली भी देखो कितना फर्स्ट क्लास बना हुआ है। तो इन कैंडल्स को आप अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। देखो रेड ग्रीन रेड ग्रीन बन रही है, बट यहाँ ग्रीन ही बनती चली जा रही है, बीच में एक रेड आई है हल्की सी। आप कुछ इस तरीके से प्ले कर सकते हैं। मैंने बताया एक अच्छे फॉल के बाद दो रेड दो ग्रीन बने, ये अच्छा फॉल आया, रेड बनी, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर अब यहाँ पे एंट्री कहीं ना कहीं ये रिवर्सल साइन है। दो कितनी बड़ी बड़े बार बन रहे हैं, अपर अपर वीक और सॉरी लोअर वीक और अपर वीक कितनी बड़ी बड़ी, उसके बाद दो ग्रीन कैंडल बनी, तो यहाँ कहीं एंट्री बन सकती थी, बट थर्ड कैंडल पर बनती, थर्ड कैंडल तो नीचे ही ओपन हुई है यहाँ पे। उसके बाद फिर नीचे चला गया ये, फिर दोबारा इसने कोशिश करी ग्रीन बनाने की, तो अब यहाँ पे बना सकते थे कहीं पोजीशन आप अपनी, जब इसका हाई ब्रेक होता तो इस जगह अपनी पोजीशन फर्स्ट ग्रीन कैंडल ये हो गई, क्योंकि इसमें लोअर वीक है तो इसे हम कंसीडर नहीं करेंगे, फर्स्ट इसे बोलेंगे, सेकंड इसे बोलेंगे, थर्ड पे यहाँ पे आप अपनी पोजीशन बना सकते हैं। स्टॉप लॉस क्या रखें, जो लास्ट स्विंग लो है वो स्टॉप लॉस रहेगा, यही लास्ट स्विंग लो है ये, इसके नीचे का स्टॉप लॉस रखो। यही आप पांच मिनट पे भी कर सकते थे। ये भारती एयरटेल का फाइव मिनट का चार्ट है, मैं इस पे डेली चार्ट्स पे आपको या वन आवर के चार्ट पे लगा के दिखा रहा हूँ। भारती एयरटेल भारती एयरटेल के चार्ट पे आप ध्यान से देखो, ये वन आवर का चार्ट है और अगर इसे मैं डेली चार्ट करूँ तो डेली कुछ इस तरीके से बनता है। तो ग्रीन बन रही है तो लगातार ग्रीन ही बनती चली जा रही है, बीच में एक रेड आई है। बट अगर आप heikin ashi नॉर्मल कैंडल देखोगे तो नॉर्मल ऐसी नहीं बनेगी, दो दो तीन तीन काफ़ी सारी रेड है, रेड ही रेड भरी पड़ी है। बट इसे समझना थोड़ा इजी हो जाता है मार्केट का, आपको ग्रीन बन रही है तो बुलिश है, रेड बन रही है तो बियरिश है। अब आपको पता है एक फॉल आया यहाँ से, एक फॉल आया अच्छा खासा, एक ग्रीन बनी, दो ग्रीन बनी, थर्ड ग्रीन पे आप एंट्री कर सकते थे या इसका हाई ब्रेक करें तब कर सकते थे सेकंड कैंडल का। स्टॉप लॉस इसके नीचे का रख सकते थे लास्ट स्विंग। अब यहाँ पे आके रेड बना दी तो प्रॉफिट बुकिंग आ रही है, अपना प्रॉफिट बुक कर लो। बट यहाँ पे कोई ऐसा फॉल नहीं आया ना कि जो आप यहाँ एंट्री करोगे, फॉल ही नहीं आया। यहाँ क्या कर सकते हो, यहाँ पे तो सेलिंग की पोजीशन बना सकते हो अगर आपको लग रहा है मार्केट एक अप ट्रेंड में है, अप ट्रेंड के बाद दो बड़ी बड़ी रेड बना रहा है, बट यहाँ दो बड़ी बड़ी रेड बनी नहीं है, ये रेड बनी भी है तो इसमें अपर वीक है, आपको सेल नहीं कर सकते। आपको ऐसी रेड कैंडल पे सेल करना है जिसमें अपर वीक ना हो, इस तरीके की बनी हुई रेड।
ऐसी दो रेड ऐसी बनी ही नहीं ना, यहाँ बनी है, हो तो भी बहुत छोटी हो तो थर्ड कैंडल पे सेल कर सकते थे, या फिर इसका जो है लो ब्रेक हो जाए तब सेल करो तो ज़्यादा सेफ हो जाता है फिर करना। एक बार इसे पाँच मिनट के चार्ट पे भी मैं आपको दिखा रहा हूँ तो ज़्यादा क्लैरिटी आएगी। अब ये थोड़ा साइडवेज ट्रेंड है पूरा, बड़ी बड़ी विक बन रही है कई सारी, तो साइडवेज ट्रेंड में घूम रहा है। ये भी सारा साइडवेज ट्रेंड है। पंद्रह मिनट देखें, पंद्रह मिनट में देखो कितनी शार्प फॉल दिखा, उसके बाद एक ग्रीन, दो ग्रीन, थर्ड ग्रीन पे यहाँ एंट्री कर सकते हैं। स्टॉप लॉस इसके नीचे कर सकते हैं, तो आप एक अच्छी खासी एक दो परसेंट की आपको मूवमेंट यहाँ से मिल जाती है। तो आप अपने हिसाब से इन heikin ashi candles का यूज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए and subscribe this channel. Thank you so much for watching this video.
It's not a game, it's a rage thing.